हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर सिक्स पूर्णांक प्रश्नावली 6.1 से क्वेश्चन नंबर फोर सोल्व करेंगे। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, लिखा है, संलग्न आकृति में एक ऊर्ध्वाधर संख्या रेखा को दिखाया गया है। तो देखिए, ये आकृति दी गई है, यहाँ पर एक ऊर्ध्वाधर संख्या रेखा को दिखाया गया है। ऊर्ध्वाधर मतलब ये जो सीधी खड़ी हुई है, ये एक संख्या रेखा यहाँ दिखाई गई है। फिर लिखा है, जो पूर्णांकों को निरूपित करती है, इस रेखा को देखिए और निम्नलिखित बिंदुओं के स्थान ज्ञात कीजिए। तो ये जो संख्या रेखा यहाँ पर दिखाई गई है, ये जो है पूर्णांकों को दर्शा रही है और कहा गया है कि इनमें जो बिंदु दे रखे हैं, बिंदु डी, बिंदु सी, इस तरह से जो बिंदु दे रखे हैं उनके स्थान हमें बताने हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो हम इस संख्या रेखा पर इन सभी पूर्णांकों को लिख लेंगे, ठीक है। देखिए, ये जो बिंदु डी है, इस पे क्या लिखा है कि इसका स्थान क्या है, प्लस आठ, यानी ये जो पूर्णांक है ये प्लस आठ है। अब इसके बाद जो इसके नीचे जो ये पूर्णांक होंगे वो कम होते जाएंगे, ठीक है। तो ये प्लस आठ है तो ये क्या होगा, प्लस सात, फिर ये प्लस छः, ये प्लस पाँच, फिर प्लस चार, फिर प्लस तीन, फिर प्लस दो और प्लस एक, ठीक है। इस तरह से पूर्णांक जो है घटते जा रहे हैं। प्लस एक, उसके बाद ये जो बिंदु है यहाँ पर कौन सा पूर्णांक होगा, जीरो, एक के बाद नीचे आएंगे कम होगा तो क्या होगा, यहाँ पर पूर्णांक जीरो होगा, ठीक है। फिर जीरो के बाद ये फिर पूर्णांक नीचे जो है कम होते जा रहे हैं, तो ये पूर्णांक जीरो है तो जीरो के बाद कम होगा तो यहाँ पर क्या होगा, माइनस एक, फिर माइनस दो, माइनस तीन, फिर माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः, माइनस सात, माइनस आठ, माइनस नौ और माइनस दस। तो इस तरह से संख्या रेखा पर हमने इन पूर्णांकों को लिख लिया है। तो ए पार्ट देखिए, पूछा गया है कि यदि बिंदु डी पूर्णांक प्लस आठ है तो माइनस आठ वाला बिंदु कौन सा है। कह रहा है कि अगर जो ये बिंदु डी है, ठीक है, ये जो है पूर्णांक प्लस आठ है तो माइनस आठ वाला बिंदु कौन सा है ये बताना है। तो देखिए माइनस आठ वाला बिंदु कौन सा है, एफ है। ये जो माइनस आठ पूर्णांक है ये किसके सामने है, बिंदु एफ के सामने है, तो माइनस आठ वाला पूर्णांक कौन सा है, बिंदु एफ। तो आंसर है कि माइनस आठ वाला बिंदु एफ है, ठीक है। बी पार्ट देखिए, पूछा है क्या जी एक ऋणात्मक पूर्णांक है या धनात्मक पूर्णांक। ऋणात्मक पूर्णांक मतलब माइनस वाला और धनात्मक यानी प्लस वाला। तो हमें बताना है कि ये जो बिंदु जी है वो ऋणात्मक पूर्णांक है या धनात्मक पूर्णांक। तो देखिए ये है बिंदु जी और बिंदु जी कौन सा पूर्णांक है, माइनस छः, माइनस है यानी ऋणात्मक पूर्णांक है। तो आंसर है कि जी एक ऋणात्मक पूर्णांक है। सी पार्ट देखिए, बिंदु बी और ई के संगत पूर्णांक लिखिए।
तो देखिए ये है बिंदु बी। तो हमें ये बताना है कि बिंदु बी और ई का पूर्णांक कौन सा है। तो देखिए बिंदु बी के लिए कौन सा पूर्णांक है? प्लस चार। और ई का संगत पूर्णांक यानी ई के लिए क्या पूर्णांक है? माइनस दस। तो सी पार्ट का आंसर है प्लस चार और माइनस दस। डी पार्ट देखिए क्वेश्चन पूछा है, इस संख्या रेखा पर अंकित बिंदुओं में से किसका मान सबसे कम है? तो इस संख्या रेखा पर ये जो बिंदु दे रखे हैं हमें डी सी बी ए इस तरह से जो बिंदु दे रखे हैं, हमें बताना है कि इनमें से किस बिंदु का मान सबसे कम है। तो देखिए इस संख्या रेखा पर सबसे बड़ा पूर्णांक कौन सा है? प्लस आठ है। उसके बाद जो है ये पूर्णांक नीचे की तरफ जो पूर्णांक जा रहे हैं ये कम होते जा रहे हैं। तो सबसे छोटा पूर्णांक कौन सा है इनमें? माइनस दस है, ठीक है। और ये जो पूर्णांक है माइनस दस, ठीक है, ये किस बिंदु का मान है? बिंदु ई का मान है, यानी बिंदु ई जो है उसका मान सबसे कम है, क्योंकि माइनस दस जो है इन पूर्णांकों में सबसे छोटा है। तो आंसर है ई का मान सबसे कम है। ई पार्ट देखिए क्वेश्चन पूछा गया है, सभी बिंदुओं को उनके मानों के घटते हुए क्रम में लिखिए। तो ये जो बिंदु हमें यहाँ पर दे रखे हैं हमें इन्हें घटते हुए क्रम में लिखना है। घटते हुए क्रम में यानी पहले सबसे बड़ा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, इस तरह से लिखते हैं घटते हुए क्रम में। तो देखिए इस संख्या रेखा पर सबसे बड़ा पूर्णांक कौन सा है? प्लस आठ है, ठीक है। और ये पूर्णांक जो है किस बिंदु का मान है? डी का मान है, यानी सबसे बड़ा पहले क्या है? डी, ठीक है। उसके बाद जो है ये पूर्णांक कम होते जा रहे हैं, यानी घटते हुए क्रम में है ये, ठीक है, घटते हुए जा रहे हैं। तो सबसे पहले कौन सा बिंदु है? डी, ठीक है। फिर डी के बाद इससे कम कौन सा है? सी, फिर सी से छोटा बी, बी से छोटा ए, इस तरह से जो है घटते हुए क्रम में हमें ये बिंदु लिखने हैं। तो सबसे बड़ा कौन सा है? डी, ठीक है। उसके बाद डी से छोटा क्या है? सी, सी से छोटा बी, तो डी से छोटा सी, फिर सी से छोटा बी। अब बी के बाद देखिए इससे छोटा ए, फिर ए के बाद देखिए ओ, फिर एच। तो बी से छोटा ए, फिर ओ और फिर एच। फिर देखिए एच से छोटा जी, फिर एफ और फिर ई। तो एच से छोटा जी, जी से छोटा एफ और एफ से छोटा ई। तो इस तरह से हमने इन सभी बिंदुओं को जो है घटते हुए क्रम में लिख दिया है। तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर। आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर फोर सोल्व करा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe. Thank you.